हाय एवरीवन, मेरा नाम अवनीश, आपका अपने चैनल avanishxyz पर स्वागत है। इससे कुछ समय पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, तो उसमें भी मैंने कहा था कि जैसे ही आप सभी लोगों का एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट होगा, मैं आप सभी लोगों को वीडियो बना करके प्रोवाइड करा दूंगा। यहाँ पर आप सभी लोग अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए सबसे पहले डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे। उसके बाद यहाँ पर आप सभी लोग नीचे स्लाइड करके यहाँ पर स्टूडेंट कॉर्नर में आएंगे। उसके बाद यहाँ पर एग्जामिनेशन फॉर्म वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं अनाउंसमेंट। यहाँ पर अनाउंसमेंट में जो है, यहाँ पर जो कोई भी नोटिस जारी होती है यहाँ पर अनाउंसमेंट वाले सेक्शन में दिखाया जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप सभी लोग ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म वाले सेक्शन में देख सकते हैं NEP 2020 even semester under graduate BA BSc BCom examination form, NEP 2020 even semester post graduate MA MSc MCom examination form. यहाँ पर आप सब लोग college exam form filling वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे या फिर जो भी ऊपर दोनों लिंक दिखाया गया है उस पर भी आप सब लोग क्लिक कर सकते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एग्जामिनेशन फॉर्म वाले सेक्शन पर आकर के आप सब लोग देख सकते हैं। यहाँ पर ऊपर है BA BSc BCom का, नीचे है MA MSc MCom का। यहाँ पर चलिए मैं सेकंड सेमेस्टर का फिलअप करके आप सभी लोग को दिखा दे रहा हूँ। सेकंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर का सेम प्रोसेस है और सिक्स सेमेस्टर का अलग प्रोसेस है। तो मैं सिक्स सेमेस्टर का जो है सेपरेट वीडियो अभी इस वीडियो के बाद बना दूंगा। यहाँ पर चलिए इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर चार सेक्शन है। इसमें सबसे पहले आपका कोर्स टाइप, कोर्स का नाम, सेमेस्टर और रोल नंबर पूछा जाएगा। तो यहाँ पर कोर्स टाइप वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अंडर ग्रेजुएट, उसके बाद कोर्स नेम में यहाँ पर तीनों कोर्स के नाम दिए हुए हैं। जिस भी स्ट्रीम से आप सभी लोग हैं उस कोर्स को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर सेमेस्टर वाले सेक्शन पे आएंगे। तो यहाँ पर सेकंड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर बैक पेपर का फॉर्म भी ठीक इसी प्रकार से आप सब लोग फिलअप कर सकते हैं जिन लोगों का बैक पेपर लगा हुआ था। यहाँ पर मैं सेकंड सेमेस्टर का फिलअप कर रहा हूँ, तो यहाँ पर सेकंड सेमेस्टर वाले सेक्शन पर क्लिक करूँगा। इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आपसे यहाँ पर रोल नंबर पूछा जाएगा। तो यहाँ पर चलिए मैं रोल नंबर फिलअप करने के बाद आप सभी लोग को बताता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप सभी लोग सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा प्रोसेस होगा। उसके बाद कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर कोर्स डिटेल में आप सभी लोग देख सकते हैं आपका जो कोर्स टाइप है, आपका सेमेस्टर या ईयर जो भी होगा। यहाँ पर आपके कॉलेज का कोड, कॉलेज का नाम दिया होगा। स्टूडेंट डिटेल में आएंगे तो आपका यहाँ पर UIN number, उसके बाद स्टूडेंट टाइप में रेगुलर, स्टूडेंट का नाम, फादर नेम, मदर नेम, फिर उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद यहाँ पर आपका फ़ोटो, इस साइड में फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड होगा। उसके बाद स्टूडेंट डिटेल में आपका जो है यहाँ पर मोबाइल नंबर होगा, email ID, Aadhaar card number, उसके बाद यहाँ पर आप सभी लोग का जेंडर, कैटेगरी, सब कैटेगरी, यहाँ पर और भी जो डिटेल्स हैं यहाँ पर दिए हुए हैं। उसके बाद यहाँ पर मेलिंग एड्रेस ऑफ कैंडिडेट वाले सेक्शन में यहाँ पर जो है आपका पूरा एड्रेस आ जाएगा। यहाँ पर जो है स्टूडेंट डिटेल वाले सेक्शन में यदि यहाँ पर कोई भी त्रुटि है, मतलब आपके नाम में या माताजी के नाम में या पिताजी के नाम में या date of birth, mobile number, Aadhaar card number कुछ भी गलत है तो यहाँ पर आप सब लोग खुद से संशोधन नहीं कर सकते हैं। जब आप सब लोग अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप कर लेंगे उसके बाद जो है जब कॉलेज में जमा करेंगे तो वहाँ पर आप सब लोग अपने कॉलेज से सही करवा लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे स्लाइड करके, यहाँ पर आपका मेजर सब्जेक्ट दिया होगा। उसके बाद यहाँ पर जो है इस बार सेकंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर में सब्जेक्ट को चूज नहीं करना है, यहाँ पर ऑलरेडी चूज रहेगा, क्योंकि आपने जो फर्स्ट सेमेस्टर में चूज किया होगा वही सब्जेक्ट यहाँ पर भी ऑलरेडी शो होगा। उसके बाद यहाँ पर को करिकुलर और वोकेशनल कोर्स का सेक्शन है। यहाँ पर जो है को करिकुलर कोर्स जो है ऑलरेडी सिलेक्ट रहेगा, इसको भी आप बदल नहीं सकते, और वोकेशनल कोर्स जो आपने फर्स्ट सेमेस्टर में लिया होगा वही आपका रहेगा। उसके बाद यहाँ पर सबमिट वाले सेक्शन पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इंस्ट्रक्शन आएगा, please check all the detail, after submit you can not change your subject and paper. यहाँ पर ऑलरेडी वैसे भी आप इसमें कुछ भी चेंज नहीं कर सकते। उसके बाद यहाँ पर आपसे लोग ओके पर क्लिक करेंगे। इस पर यहाँ पर फॉर्म सबमिटेड सक्सेसफुली लिख करके ओके पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप सब लोग देख सकते हैं रेफरेंस नंबर दिया होगा, कोर्स टाइप, सेमेस्टर आपका, पिताजी का नाम, आपका नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और आपको फीस जो पेमेंट करना है, यहाँ से आप सब लोग अपना फीस पेमेंट कर सकते हैं। चलिए मैं आप सब लोग दिखा देता हूँ कि आपको फीस पेमेंट ऑप्शन यहाँ पर आप सब लोग देख सकते हैं। यहाँ पर जो है डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और UPI का ऑप्शन है, यहाँ से आप सब लोग अपना फीस पेमेंट कर दीजिएगा। फीस पेमेंट करने के बाद यहाँ पर कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप सब लोग इसका जो है दो प्रिंट निकाल लीजिएगा, एक अपने पास रखिएगा और एक अपने कॉलेज में जमा कर दीजिएगा। यदि आप सब लोग को एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही तो आप सब लोग कमेंट करिएगा, मैं आपके कमेंट का उत्तर देने का प्रयास करूँगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद।